मैं सरदार इंदर जी सिंग, गुर्द्वारा गुरू हर्गोविन साथ सिंग सवाज जनकपुरी का माद्यक्षूंग आज गुर्णानग साथ के छे में अफ्तार गुरू हर्गोविन साथ का प्रकाशपर्व है जो कि बड़ी धूमदान से मनाया जा रहा है, आज मोख दिवान का दिन है, इसकी शुरुवात नो तारिक से हो चुकी है और उसके नगर किर्तन, नगर किर्तन के बाद किर्तन दरवार लगातार 10, 11, 12 टाड़ी दरवार किर्तन दरवार, आज के जो प्रोग्राम है, स्वेरे, 4 वेशु शुरू होकर, ये तकरीबन दुपैर बाद 3 वेश तक चलेंगे इसमें गुरु जी का लंगर भार से आए हुए, रागी जथे, इस टेम कथा चल रही है, जो कि हमरे साथ साथ से बाई बल्देव शींजी आये हैं, गुरु साथ के जीवन के बारे में परकाश डाल रहे हैं, और इसके बाद दरवार साथ हमरे साथ से आए हुए, रागी ज काम रखा गया है, और आज का दिन बड़ा पवित्र है, कि गुरु साथ ने उस टेम जो जालम राजाओं का बहुत अच्छी तरह से मुकाबला किया था, इस शांती पूर्ण पंत चलता था, इन्होंने गुरु हर्गोविन साथ महाराज है, उस तरह में तलवारें दो पहन अच्छा के लिए और एक अपनी राज की रख्चा के लिए, तो यह गुरु साथ थे, इन्होंने फोज भी रखी और उस टेम के दुस्ट राजाओं को मुकाबला भी किया, और गुरु साथ ने ऐसे नहीं कि पंजाब में रहकर, पंजाब से बाहर भी, यहां बरेली से और शिरी नगर, कश्मीर, सब जगा इन्होंने फोज तो रखी, लेकिन फोज लड़ने के लिए नहीं रखी, हमेशा यूद से बचने की कोशिश करी, लेकिन जिस किसी ने आकर्मन जबर्दस्ती किया, जुलम किया, उसका मुकाबला भी किया, और यह बहुत बड़ी बात ह है, कि गुरू हरकोविन साब ने कोई भी लड़ाई को भी हारी नहीं है, हमेशा जीती है, इसलिए यह हम लोग को प्रेणा देती है, कि शांती बनाई जाए, लेकिन शांती की एक हद है, जो आदमी जो बरतस्ती चड़ के आता है, हत्याजार करता है, उसका मुकाबला भी तो सकती के साथ हमें करना होता है, यही है धनवात, और कल अमरत संचार है, अमरत संचार में हमारे जो पांच गुरू, पांच सिंग सहवान जो है, यह दिल्ली से आ रहा है, दिल्ली गुर्वारा कमेटी से, यह अमरत संचार करवाएंगे, उसके बाद इस प्रोग्राम का स मापन हो जाएगा मैं अपनी तरफ से हिंदू मुस्लिम से किसाइश सभी अपने देश वाजियों को बरेली वाजियों को लाख लाख बढ़ाई जाता हूं